प्राचीन भारत से ही ये जग है साधना का प्रमुख केंद्र रही है यहाँ बड़े से बड़ा ग्यानी, तपस्री, रिशी मुनियों ने साधना की है वर्तमान में ये कुंड एक टूरिस्ट और रिसर्च का केंद्र बन गया है आईए सबसे पहले इसके रहस्य के बारे में बात करते है सबसे बड़ा रहस्य ये है कि आज तक कोई भी इसकी गहराई नाप नहीं सका बड़े से बड़े वैग्यानिक और गोता खोर इसकी गहराई नापने में ऐस सफल रहे जब इस रहसे में जलकुंड की खबर विदेशी चैनलों को मिली तो डिसकेवरी चैनल की टीम इंडिया आ पहुँची टीम अपने साथ कई गोता खोरों को लाई थी उन्होंने कई बार डुपकी लगाई लेकिन कुछ हाथ न लगा वो इसके रहसे और गहराई का सही आकलन लगाने में ऐस अफल रहे उन्हें कोई सबूत नहीं मिला रहसे नमबर दो कई बार ऐसा होता है कि नदी और तालाब में नाय गए लोग डूप जाते हैं इसके बाद मृत शरीर पानी में तैरते हुए उपर आ जाता है लेकिन भीम कुंड में ऐसा नहीं है ये इतना विचित्र है कि अगर कोई इसके पानी में डूप जाए तो उसका मृत शरीर कभी उपर नहीं आता वो एद्रिश्य हो जाता है या कहीं घुम हो जाता है रहसे नमबर ती जैसा कि हमने पहले भी बताया